अक्षे कुमार फैन्स के लिए बेहती खास ख़बर लेकर टीम देखो देखो आपके साथ आ गए हैं अगर आप अक्षे के फैन है तो बीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें सभी को दोस्तों इंतजार है धूम की फ्रेंचाइजी का और उसमें अक्षे कुमार का नाम अगर चोड़ दिया जाए तो इंतजार और भी ज्यादा बढ़ जाता है वाई एरफ क्याने की यश्राच फिल्म के साथ में दोस्तों अक्षे कुमार का जो कटबंदन हुआ है वो हम पृत्वी राद चोहान से देखना शुरू करेंगे जो की 21 जनवरी 2022 को सिनेमा घर में रिलीज हो जाएगी इसके बाद में अक्षे कुमार वाई एरफ के साथ में उनकी सबसे बड़ी फ्रैशजी दूम 4 का हिस्सा बनेंगे और इस दूम 4 की जो दोस्तों अनाऊंसमेंट है वो पृत्वी राद चोहान के बाद ही की जाएगी अक्षे कुमार ने वायरफ के साथ में तीन से चार फिल्मों की डील की है जिसमें से एक धूम फोर भी है ये बात बताई जा रही है धूम फोर को काफे बड़े इस तरफ बनाय जाएगा और अक्षे कुमार इसमें रौ एक्षिन करते हों नजर आएंगे धूम की सीरीज अभी तक की दोस्तों हिट सीरीज में से एक आती है और भारत की सबसे बड़ी एक्षिन सीरीज में से एक है जिसमें जौन अबराहम, रितिक रोशन और आमीर खान अपना अपना जलवा दिखा चुके हैं अब एक्षिन की बात है तो खिलाडी कुमार कहां पीचे हट सकते हैं इंडरस्ट्रे के नमबर वन एक्षिन स्टार अक्षिय कुमार ही माने जाते हैं और धूम सीरीज में अगर वो आते हैं तो मानो की एक्षिन चार गुना बढ़ जाएगा देखना होगा कि दूम 4 में किस प्रकार की कहानी और प्लॉटिंग लिखी जाती है और साथ इसाथ क्या पुलीस वाले किरदार में अभी शेक बच्चे नहीं नजर आएंगे या स्टार कास में बदलाव गया जाएगा फिलाल अक्षे कुमार के पास दोस्तों फिल्मों की लंबी लाइन अप है जिसके प्रमोशन और शूटिंग में वो लगातार जुटे हुए है फिलाल वो अतरंगी रेप फिल्म की प्रमोशन में जुटे हुए है उसके बाद में अगले साल उनकी बहुत फिल्म में आने वाली है जिसमें प्रितिरा चोहां के बाद में बच्चन पांडे, राम से तू और दोस्तो गौरखा जैसी फिल्म में भी शामिल है और इसके अलावा उनकी रक्षा बंधन और ओमाई गौरट टू जैसी फिल्म में भी आने बाकी है तो इसमें धूम फोर भी जुड़ जाए तो मजा ही आ जाए आपको खबरसन के कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं सब्सक्राइब करें देखो देखो